लोग सवा का सेशन शुरू होगा उस समय इनको विधिवत तौर पर संसद में रख करके इनको वापस लिया जाएगा और किसानों को अपील भी की है कि वो सब लोग अपने जो धरने हैं उनको स्वाप कर दें जो लोग गौर्डर्स पर बैठे हैं वो आखिल खाली करें करके भी काम करें सामने गतिविदियां जो किसान के होती हैं उसकंदर अपने अपने काम में लग जाए जितना गतिरोद हो गया है उस गतिरोद को दूर करने के लिए शायद पधान मंत्री जी ने सोचा होगा कि यही उसमें से एक रास्ता निकलेगा और चो कोई बात और कि होन्ते की जालगा ऐसे जाद अपने के लिए तैयार नहीं हैं जैसे लोक तंत्र में होता है कि जनता की बात को जुरूर ध्यार में रखते हुए नेले ले जाते हैं हलांकि ने 잘गने लिने का अधिकार भी संसद को है प्रदान मंत्री चीव में के नेता है तो नेता की रात ब्らえて मैं आपस से लोकस्वां का सेर्शन ऊगा देशदे प्रदान मंतरी निरांदर मोधी वल नों तिन खेती कानून वापस लेंदा फैसला कीता गयए ओसल डिशक देफ़िख सो Bite के application में अचना के in the file of the Kelly परदहन मंत्री जी ने जिस परकार से जो पिछला लगबग एक वर्ष से गतिरोध चल रहा था पुछ किसान निताओं ने किसानों के बारे में जो तीन बिल पारित करके कानून बनाये गए थे यद्दपी वो किसान वो जो बिल हैं किसानों के हित्मे थे किसानों की भलाई के लिए थे खास करके छोटे किसान मध्यम दर्जे के किसान उनको बहुत लाव होने वाला था लेकिन चोके कुछ किसान निताओं ने तराज जटाया और एक वो गतिरोध बना था आज प्रधानमंत्री जेने बड़े हिर्दय से और मैं कहूंगा कि उन कानूनों को वापस लेने की गोशना की है और इसमें अब चुके देश के प्रधानमंत्री लोकतांत्रिक पद्धती से जो विवस्ताय अपने होती हैं उनकी इस बात के उपर फिश्वास करते हुए जैसे ही लोकसवा का सेशन शुरू होगा उस समय इनको विदिवत तौर पर संसद में रख करके उनको वापस लिया जाएगा और किसानों को अपील भी की है कि वो सब लोग अपने जो धरने हैं उनको स्वाप्त कर दें जो लोग बॉर्डर्स पर बैठे हैं वो आखिली खाली करें क्योंकि समय इनको भी बहुत उससे कठनाई आ रही है और उस कठनाई को दूर करने के लिए आखिर सब के भले के लिए सुचना होता है तो वो खाली करके अपने अपने गरों को लोट जाना चाहिए और अपने खेतों में जाकर के भी काम करें समय नेगतिविदियां जो किसान की होती हैं उसके अंदर अपने अपने काम में लग जाए प्रदार मतिजी ने अपील की है और मैं भी अपील करता हूँ कि अभी से विशय पर एक सार्थक पहल करके और सब लोगों को इसमें आगे बढ़ना चाहिए जहां तक MSP की बात है चोके वो तो एक सुझाव एक परकार का किसान संग्ठों की ओर से है वो कोई कानून बना नहीं है लेकिंगन उसके लीए भी पहल करके प्तानमत ने कहा है के कमेटी बनाई जायए देखिए जब कोई आपसी समझ होती है तो आपसी समझ में बिल बैठ करके इन सब चीजों पर विच्छार किया जाता है और उसमें भी कई परकार के केसिज हैं कुछ केसिज बहुत सामाने केसिज हैं सामाने तया पहले भी ऐसे बांदोलन होते हैं तो उसी परकार उनके नेड से भी करेंगे और इसमें किसी परकार का आगे कोई वाद बढ़ने ने दिया जायागा लिखी यह सारा अंदोलन का ज्यादा सर हरियना पर यह कुछ पंजाब में भी कह सकते हैं लेकिन इन आखरी दुनों में तो पंजाब में उतना प्रवाव नहीं था जितना हरियना में तुमय जब जब भी पिछले वर्षभर में चाहे अपने पाड़ी के अध्यक्ष से मिला हूं चाहे मिला हूं प्राया बार इस वीशे पर चर्चा होती रही है और उन्हों भी कहा कि किसी प्रकार की बादचीत किसी कॉर्णर से आती है तो वो दूरूर हमारे तक पहुचात बने हैं लेकिन इन फॉर्मली जितनी बाते हैं जितनी इन पुट्स हमारे पास थे वो मने बताए और उसमें बाच्चित करने में जो जो लोगों को हम बेज़ सकते थे के इन निताओं को बेज़ा भी था प्रारम में तो ग्यारा सिटिंग जो फॉर्मल सिटिंग होई थी ले प्रदान मंत्री जी ने सोचा होगा कि यही उसमें से एक रास्ता निकलेगा और चो कोई बात और किसान नेता इसे जादा सुनने के लिए तयार नहीं है तो उन्होंने बड़ावन देखा करके और जैसे लोक तंत्र में होता है कि जनता की बात को जुरूर ध्यार में रखत किसानेताओं ने कहीं है कुछ लोगों ने स्वागत किया है और कुछ लोगों ने MSP की बात कही है मैं समझता हूँ इन दोनों बातों के ऊपर प्रधानमंति जी ने बात कह दी है क्योंकि कानून कोई बना हुआ बने वो तो तो तीन ही कानून थे यह तीनों ये वापस देने की बात कह दी है और मैं समझता हूँ प्रधानमंत्री जी की विश्वसिनियता समाज में इस देश में बलके मैं तो कहूँगा दुनिया में इतनी बनी हुई है कि जो बात वो कह देते हैं उसको पूरा करते हैं इस पर तो कोई चिंता किसान नेताओं को करने नी चाहिए कि एक बार जब कह दिया है तो निशीत रूप से होगा ही बलके अपने विपक्ष के नेताओं ने भी ये कहा है अभी मैं उड़ा जी के स्टेटमेंट सुन रहा था तो उन्होंने भी कहा है कि जब प्रधानमंत्री किसानों के हित में हमेशा सोचते हैं चाहिए इन कानूनों के द्वारा लागू होने के बाद जो सिती थी वो अजंप्षन ये थे किसानों को लाब होगा और वैसे भी हमने कभी भी किसान के हित्मे ही हमेशने कड़म उठाए हैं आप रियाना में देख लीजिए हम लोगों ने पानी है वो टिल तक पहुचाया है प्रकुरमनेंट भी ज़ो है ज़ातर अफसलों की परकुरमनेंट भी करते हैं जो हरजाना है जो मानूं हरजाना क्य जो उनका नुकसान होता है, मौावजा है, उस मौावजे को भी हमने सारे देश में सबसे ज़्यादा या रखा हुआ है, पहले ये बाराजार पे आइकड़ था, भी जितनी सुविधाएं किसानों को हम दे सकते हैं, चाहे वो भूमी, ये जो सौैल परिक्षन के जो कार्ड्स से वो हमने बनाए हैं, लैब्स बनाई हैं, हर एक मंडी में अब वहाँ लैब बनेंगी, स्कूल कॉलिजिज में हमने लैब बना दी हैं, ताके सौैल टेस्टिंग का जो सिस्टम है, उसके अधार पर सौैल की जो क्वालिटी है, उसको देख करके किसान को बता जाया क्या ब वर्ष आता है, तो बहुत से ऐसे पग हैं, जो गनाए जा सकते हैं, जो पहले कभी नहीं उठाये गए, आज भी आगे हम छोटा किसान जो है, जिसकी आये बहुत कम हैं, जमीन कम हैं, ऐसे किसान के परिवारों को किसी ना किसी को रोजगार, यानि क्रिशी के इलावा, परिवारों को रोजगार दिलाने के हमारी मुहिम चल रही है, आज भी उसके में लेकर के मेरी बैंक के साथ मिटिंग है, जो हमरी स्टेट लेवल बैंकिंग कमिटी है, ताकि उनको रोण मिरिन मिल सके, उनको रोजगार करने के लिए काम सके, हम गरीब के लिए, किसान के ल लगातार पिर्शी कानूनों के साथ समर्थन में खड़े हुए था अब ये पिछले बहुत समय सी चीज़ें चल रही थी कही ना कहीं कोई ना कोई स्टेप आगे आएगा और आखिर तो समस्या कोई विजब होती है उसके समाधान के लिए लोगतंतर में तरीके होते हैं उस त हो गई बाद में फिर लगातार दोनों तरफ से चीज़ें अडी रही अंतो गत्वा पिछले लगभग दो मेने से मैं कह सकता हूं कि हमारे मंत्री जी ने भी और पधान मंत्री जी ने भी संकेत किया कि समय आने पर सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी अब ये उनका अपना वि जी है तो उसको भी बैठतर के आगे लोग तंतर में चुनाव तो हर समय आता है इससे पहले आप कहेंगे कि पहले कर लेते तो असाम के चुनाव है उसकी चुनाव तो देश में हर साल कोई दो चार दो चार प्रांतों के रहती है 37 प्रांत यानि हमारे 29 प्रांत है 29 प्रांत तो इसलिए ये चुनाव तो कभी ना कभी कोई नो कोई आते रहते हैं कि वो किस कारण से उनकी मृत्ति हुए उन कारणों को अधर मान करके और उसका विचार किया जाएगा अब इसमें जो आदमी चला जाता है उसके वारे में ऐसके नी अच्द हुआ हैं क्या कारण रहते हैं उन कारणों पर विचार करें उन कारणों के वात तीनों करिशी कानून जैसर कंजान वे यगा किस साल में किसान दास्दी के खेती कानूना दे खिलाफ किसाना ने सरकार दे खिलाफ मोर चाग खोल देता सी। बाणी गुरू गुरू है बाणी विच बाणी अमर्त सारे। जिञानी साब सिंगजी शाबाद मारकंडा वालय नल करो सिद्धी गल बात। ते जानो गुर्बानी दे अर्थ रुजाना पाठ करनवाले ए प्रोग्राम जरूर देखन ते गुरु साब्दियां असीसां दे पातर बनन देखनाना पुलना सड़ा खास प्रोग्राम गुर्बानी ग्यान एतवार स्वेरे सत्तों अठ वजे तक देखनाना पुलना सड़ा खास प्रोग्राम नाइबतहसीलदार.com कानून जैदादा